Twitter को लेकर एक बार फिर विवाद सुर्खियों में है। Twitter के पूर्व सीईओ जैक डोर्सी के एक इंटरव्यू के बाद विपक्ष ने केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोलते हुए कई गंभीर आरोप लगाए हैं। केंद्र की modi सरकार एक बार फिर विपक्ष के निशाने पर है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि जैक डोर्सी ने कहा क्या। डोर्सी ने दावा किया है कि भारत में किसान आंदोलन के दौरान सरकार ने Twitter को बंद करने की उन्हें धमकी दी थी। दरअसल जैक डोर्सी ने एक यूट्यूब चैनल ब्रेकिंग पॉइंट को इंटरव्यू दिया है। इस इंटरव्यू में जैक डोर्सी ने दावा किया कि किसान आंदोलन के दौरान उन पर कई Twitter अकाउंट्स को बंद करने के लिए कहा गया था। कहा जा रहा है कि ये अकाउंट्स उन लोगों के थे जो या तो किसान आंदोलन को सपोर्ट कर रहे थे या फिर वो लगातार केंद्र सरकार के खिलाफ बयानबाजी कर रहे थे। अब इस दावे के बाद भारत में एक बार फिर Twitter को लेकर विवाद शुरू हो गया है। हालाँकि जैक डोर्सी के आरोपों को भारत सरकार ने खारिज कर दिया है। केंद्र सरकार के इलेक्ट्रॉनिक और तकनीकी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि ये Twitter के इतिहास के एक संदिग्ध दौर को साफ करने का प्रयास है। राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि जैक डोर्सी के नेतृत्व में Twitter और उनकी टीम लगातार भारतीय नियमों का उल्लंघन कर रही थी। साल 2020 से 2022 के बीच उन्होंने लगातार भारत के कानूनों का पालन नहीं किया, लेकिन इस दौरान ना तो उन पर छापे मारे गए और ना ही उन्हें जेल भेजा गया। लेकिन विवाद का सिलसिला थमा नहीं है। जैक डोर्सी ने इस इंटरव्यू में कहा कि किसान आंदोलन के दौरान कुछ खास पत्रकार सरकार की आलोचना कर रहे थे। बीबीसी में छपी रिपोर्ट के मुताबिक जैक डोर्सी ने इस इंटरव्यू में कहा कि एक तरह से हमसे कहा गया कि हम भारत में Twitter को बंद कर देंगे। भारत हमारे लिए बड़ा बाजार है। आपके कर्मचारियों के घरों पर छापे मार देंगे जो उन्होंने किया। हम आपके ऑफिस बंद कर देंगे अगर आप हमारी बात नहीं मानेंगे। ये भारत में हो रहा था जो लोकतांत्रिक देश है। अब Twitter के पूर्व सीईओ के इस दावे के बाद कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला। कांग्रेस के नेता सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि Twitter के पूर्व सीईओ जैक डोर्सी का खुलासा modi सरकार ने उन्हें धमकाया। अगर किसान आंदोलन दिखाया तो Twitter को बैन कर दफ्तरों और कर्मचारियों के घर पर छापे पड़ेंगे। जब साढ़े सात सौ किसान अपने हक की लड़ाई लड़ते हुए शहादत दे रहे थे, तब pm modi उनका दमन कर रहे थे। कांग्रेस की सुप्रिया श्रीनेत ने एक चार्ट को शेयर करते हुए Twitter पर सवाल पूछा। अगस्त 2021 राहुल गांधी का Twitter हैंडल ब्लॉक किया जाता है। अगले छह महीने तक उनकी फॉलोअर ग्रोथ खत्म। फरवरी 2022 जब डब्ल्यूएसजे में यह खबर चलने वाली है कि उनका फॉलोअर नहीं बढ़ रहे, तुरंत शैडो बैन हट जाता है और फॉलोअर बढ़ने लगते हैं। Twitter ने अकाउंट ब्लॉक करने का काम modi सरकार के कहने पर किया था।
वहीं बीजेपी ने जैक डोर्सी और राहुल गांधी के साथ की तस्वीरों को ट्वीट कर कांग्रेस पर निशाना साधना शुरू कर दिया। बीजेपी ने आरोप लगाए कि देश को नीचा दिखाने के लिए विदेशी प्रोपेगेंडा का सहारा विदेशी मां से जन्मी संतान ही ले सकती है। जब जब महाशय राहुल नेहरू गांधी विदेश घूमने जाते हैं, कोई ना कोई दुर्घटना या कोई ना कोई एजेंडा लेकर ही आते हैं। सब टूलकिट के हिसाब से चल रहा है, है ना कांग्रेस वालों? Twitter के पूर्व सीईओ के इंटरव्यू के बाद शुरू हुआ हमलों का घमासान इतनी जल्दी थमने वाला नजर नहीं आता। अब देखना है कि यह विवाद किस मोड़ पर जाकर खत्म होता है। हमारे YouTube channel को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें।